हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Quality Education के अपने इस प्लेटफॉर्म पर। तो आप देख रहे हैं आज का दिन राजस्थान अधीनस्थ बोर्ड ने लगातार सारी एग्ज़ाम्स की आगामी जो भी एग्ज़ाम आने वाले हैं उन सब की एग्ज़ाम डेट जारी कर दी है और सारी भर्तियाँ जारी कर दी है। तो जो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये साल जो है आप सबके लिए एक गोल्डन ईयर रहने वाला है। ये आप पर डिपेंड करता है कि आप इसको कैसा बनाते हैं। देखो आपके सामने ये सारी भर्तियाँ आपको दिख रही है, इन सब की एग्ज़ाम डेट जारी हो चुकी है। इस वीडियो में मैं खास तौर पर महिला पर्यवेक्षक भर्ती के बारे में बात करूंगा कि दो अलग अलग भर्तियां, दोनों में क्या डिफरेंस है, किस तरह की भर्तियां, कौन कौन Form भर सकते हैं, किस तरह से इसकी तैयारी करनी चाहिए, इस पर बात करेंगे। पहले तो देखो मैं एग्जाम डेट की बात करता हूं। जो महिला पर्यवेक्षक एक आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के लिए उसका एग्जाम है वो 22 जून 2024 को प्रस्तावित है। ये नॉन सीईटी वाली वैकेंसी, इसमें सीईटी की आवश्यकता नहीं है। लेकिन जो महिला पर्यवेक्षक सीधी भर्ती परीक्षा है उसमें सीईटी ग्रेजुएशन लेवल की ये वो है और 13 जुलाई 2024 को ये एग्जाम होने वाला है। ये बहुत इंपॉर्टेंट वैकेंसी है, बड़ी वैकेंसी है महिला पर्यवेक्षक, ठीक है। इसके अलावा जो पर्यवेक्षक महिला अधिकारिता सीधा सीधी भर्ती है तो इसका भी एग्जाम डेट आपको यहाँ पर बता दिया गया 20 जुलाई 2024 को। इसके अलावा छात्रावास अधीक्षक यहाँ पे ग्रेड सेकंड सामाजिक न्याय अधिकारिता विभाग की है और एक है जो अल्पसंख्यक माइनॉरिटी डिपार्टमेंट की है। पहले ये दोनों एक ही होती थी, अब दोनों के डिपार्टमेंट अलग हो गया तो अलग अलग वैकेंसी है। एक सीईटी ग्रेजुएशन लेवल की है ये और एक सीईटी सेकेंडरी लेवल की, इसका एग्जाम 28 जुलाई को और यहाँ पर एक अगस्त दो अगस्त को इसका एग्जाम है। इसके अलावा एलडीसी जो एक बहुत बड़ी भर्ती है, सीनियर सेकेंडरी जो ट्वेल्थ लेवल की है, उसका एग्जाम डेट 11 अगस्त को यहाँ पर तय हो गया। और एक पशु परिचर की भर्ती जो काफ़ी लंबे टाइम से चर्चा में है, वो एक नॉन सीईटी वाली वैकेंसी और इसमें बहुत बड़ी संख्या में आवेदन आने वाले, इसलिए चार दिन इसके लिए तय किए गए एग्जाम के। तो ये बड़ी वैकेंसीज आप सभी के सामने लगभग हर कैटेगरी के अभ्यर्थी के लिए, हर तरह के अभ्यर्थी के लिए यहाँ पर भर्तियाँ जारी हो चुकी है। तो सबके लिए भर्तियाँ है, तो सबके लिए गोल्डन ईयर आपके लिए रहने वाला है। तो अच्छे से तैयारी करें, सही दिशा में अगर तैयारी की जाए, सही गाइडेंस के साथ तैयारी की जाए तो मान के चलिए कि आपको जो समय मिल रहा है वो पर्याप्त समय है और इस बार आप अपना सिलेक्शन ले सकते हैं। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं, मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ महिला सुपरवाइजर की जो भी भर्ती आई है, बोर्ड ने एग्जाम डेट देने के साथ साथ सबकी भर्ती भी जारी कर दी है। इसकी वैकेंसी की बात कर लो, ये बड़ा पद है, ध्यान रखना। ये जो मैं बात कर रहा हूँ महिला पर्यवेक्षक, ये एक बड़ी पोस्ट है, एल टेन की वैकेंसी है। जो एल डी सी की वैकेंसी हम बात करें वो एल फाइव की वैकेंसी होती है, ये एल टेन की वैकेंसी है। और मैं आपको बताता हूँ, RAS जैसा एग्जाम देने के बाद भी अगर आपका सबऑर्डिनेट में चयन होता है तो वहाँ पर ज़्यादातर जो पद है वो एल टेन के ही हैं, ठीक है ना। तो ये जो पद है आपको सिर्फ एक सिंगल एग्जाम देने के बाद आपको मिल सकता है। इसमें टोटल पोस्ट की बात करें तो एक सौ छिहत्तर पद है, जिसमें नॉन टीएसपी में एक सौ बयालीस है और टीएसपी में चौंतीस पद हैं। यहाँ पर विशेष बात यहाँ पर वही है, ये सीईटी ग्रेजुएशन लेवल का, अगर जिसने सीईटी ग्रेजुएशन लेवल एग्जाम दिया है और उसमें आपका एक अच्छा स्कोर आ रहा है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो जाएंगे। वही है, इसमें पंद्रह गुना जो टॉप कैंडिडेट्स हैं उनको ही शामिल यहाँ पर किया जाएगा, ठीक है। अब आगे इसकी पोस्ट की बात हमने कर ही ली है कि इसमें टोटल एक सौ पोस्ट है और यहाँ पर अनुसूचित क्षेत्र में चौंतीस पोस्ट है। लेकिन इसमें जो खास बात है वो है कि इसमें पचहत्तर प्रतिशत जो पद है वो सिर्फ महिलाओं के लिए रिजर्व रहेंगे, ठीक है। तो ये मान के चल सकते हैं ये स्पेशल वैकेंसी गर्ल्स कैंडिडेट के लिए है। गर्ल्स कैंडिडेट जो तैयारी करें उनके लिए ये golden opportunity exam. Boys candidate का इसमें ज़्यादा कुछ अपॉर्चुनिटी है नहीं। जो पच्चीस परसेंट पद बच रहे हैं, आप यहाँ देखिए पचहत्तर प्रतिशत पद महिलाओं के लिए आरक्षित है, जो पच्चीस प्रतिशत है वो ओपन श्रेणी में रखे गए और उन पच्चीस में भी जो तीस परसेंट जो नॉर्मल हर वैकेंसी में रिजर्वेशन रहता है महिलाओं के लिए वो इसमें भी है। इसका मतलब अगर अपन देखा, देखा जाए तो यहाँ पर आप मुश्किल से सत्रह अठारह परसेंट पद है जो आ, बाकी के लिए और पुरुषों के लिए हो सकते हैं, ठीक है ना। और उसमें भी उससे भी कम मान के चलिए पंद्रह परसेंट। फिर भी जो कैंडिडेट इसमें Form भरना चाहिए ज़रूर भर सकते हैं, पुरुष भी इसमें पद भर सकते हैं, लेकिन पंद्रह सत्रह परसेंट आपको यहाँ पर पोस्ट इसमें मिलेंगे। बाकी एक छोटी सी जो आप हमेशा होता है कि जो नॉन टी एस पी है, जो टी एस पी है वो नॉन टी एस पी में भी Form भर सकते हैं, ठीक है, लेकिन नॉन टी एस पी वो टी एस पी में नहीं भर सकते हैं, उसमें नहीं होते हैं, ठीक है। आगे और बात कर लेते हैं इसमें, तो ये आपको मैंने आपको बताया एक बड़ी वैकेंसी है, बड़ा पद है। पे मैट्रिक्स लेवल इसका अगर आप देखोगे तो ये लेवल टेन की वैकेंसी, लेवल टेन मैंने आपको बताया कि आर एस सबऑर्डिनेट में लेवल टेन होता है, जूनियर अकाउंटेंट एक बड़ी एग्जाम होती है वो लेवल टेन की वैकेंसी होती है, तो ये भी अपना आप में एक बड़ा पद है ग्रेजुएशन लेवल की, क्योंकि यहाँ पर पोस्ट है, ठीक है। इसके अलावा शैक्षणिक योग्यता ये इसमें क्योंकि ग्रेजुएशन लेवल का है तो ग्रेजुएशन आपकी होनी ही चाहिए यहाँ पर, और यहाँ पर अगर कोई अंतिम साल में पढ़ रहा है तो भी दे सकता है, पर लिखित परीक्षा से पूरा आपका ये हो जाना चाहिए। प्लस ये जो एग्जाम होगा सुपरवाइजर महिला अधिकारिता, इसमें न्यूनतम उत्तीर्णांक भी रखा गया कि चालीस परसेंट मिनिमम मार्क्स आपको इस एग्जाम में लाने पड़ेंगे, क्वालिफाई तभी आप क्वालिफाई होंगे, अन्यथा आप इसमें एग्जाम में पास नहीं हो पाएंगे। एज लिमिट की बात करो तो वही है एक एक दो हज़ार पच्चीस, यानी एक जनवरी दो हज़ार पच्चीस की बात यहाँ पर कर रहे हैं, उस समय आपकी एज अठारह साल हो जानी चाहिए और अपर लिमिट है वो चालीस साल की है। तीन साल की इसमें छूट दी जा रही है और इसके अलावा जो अलग अलग कैटेगरी है उसमें भी छूट है। हम बात करें हम S C, S T, O B C, M B C और ई डब्ल्यू एस को पाँच वर्ष की छूट है पुरुषों के लिए, महिलाओं के लिए दस वर्ष की छूट है और सामान्य वर्ग की महिला है तो उनको भी पाँच वर्ष की छूट यहाँ पर मिल जाती है। आगे बात करें, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है यहाँ पर सिलेबस की। तो वो सिलेबस क्योंकि बड़ी वैकेंसी है, बड़ा पद है, तो उसका सिलेबस भी काफ़ी वाइड दिया हुआ है। अगर आप इसको देखेंगे टोटल वैसे यहाँ पर सवाल आने वाले एक सौ पचास टोटल मार्क्स होंगे, तीन सौ टोटल तीन घंटे का आपको टाइम मिलने वाला है, वन थर्ड इसमें नेगेटिव मार्किंग है। और सब्जेक्ट की बात करें तो इसमें आप राजस्थान, इंडिया और वर्ल्ड की history with special emphasis on Indian national movement, तो इस पर जो राष्ट्रीय आंदोलन है उस पर विशेष रूप पे देते हुए, लेकिन यहाँ पर आप देखो राजस्थान, इंडिया और वर्ल्ड तीनों की हिस्ट्री यहाँ पर दी हुई है। इसके अलावा history, art and culture, literature, tradition and heritage of Rajasthan, Rajasthan का पूरा यहाँ पर हिस्ट्री, आर्ट एंड कल्चर आ गया। इंडियन पॉलिटी और Indian economics with special emphasis of Rajasthan.
तो पॉलिटी, इकोनॉमिक्स दोनों है, इंडिया की भी है, राजस्थान की भी है, यहाँ पर आ गया। इसके अलावा कंप्यूटर का भी सब्जेक्ट यहाँ पर जोड़ा गया है, सबका अलग अलग वेटेज भी दिया गया है कि इसका कितना यहाँ पर वेटेज रहने वाला है। Geography of Rajasthan, India and world, यानी तीनों ही ज्योग्राफी यहाँ पर दी हुई है। तो आप देखा जाए तो बहुत बड़ा सिलेबस, ये आर एस प्री का सिलेबस उस लेवल का सिलेबस आ गया। उसमें भी अगर आप देखो तो इसमें आप देखो इसमें कंप्यूटर एक्स्ट्रा है। इसके अलावा आप इसमें आपको हिंदी और इंग्लिश भी एक्स्ट्रा मिल जाएगा आर एस प्री से भी अगर आप अलग से इसमें देखा जाए तो। जनरल साइंस इसमें है, रीजनिंग मैथ्स है, और इसके अलावा इसमें हिंदी और इंग्लिश आपके लिए एक्स्ट्रा यहाँ पर आ गया। एक तरह से देखा जाए तो जो सी ई टी ग्रेजुएशन लेवल का सिलेबस था वो लगभग लगभग पूरा सिलेबस आपको इसमें मिलेगा। यहाँ पर वर्ल्ड हिस्ट्री, वर्ल्ड ज्योग्राफी और ये सब्जेक्ट भी इसमें आ रहे हैं। तो सिलेबस बहुत वाइड है इसके लिए। इसकी तैयारी के लिए Quality Education ऐप पर बहुत जल्द इसके लिए आपकी टेस्ट सीरीज भी लॉन्च कर दी जाएगी, क्योंकि ये बड़ा पद है, बड़ी पोस्ट है और आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसकी वीडियो कोर्स संभवतः इस पर आपको नहीं मिल पाए, एक बड़ा कोर्स है। आप इसके लिए मैं एक कौन कौन सी बुक्स आप पढ़ सकते हैं उसके बारे में मैं ज़रूर बता दूंगा। अगर वीडियो कोर्स के आप सबकी बहुत ज़्यादा डिमांड रही तो इस पर हम विचार कर सकते हैं। बाकी टेस्ट सीरीज़ आपको इस पर बहुत जल्द मिल जाएगी, क्योंकि अब ज़्यादा समय आपके पास नहीं है इस एग्जाम के लिए। तो मैक्सिमम आप टेस्ट प्रैक्टिस करें, अगर आपकी पहले से तैयारी है तो इसकी आप रेगुलर टेस्ट प्रैक्टिस यहाँ पर कर सकते हैं। अब एक बार बात कर लेते हैं जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की भर्ती निकली है महिला पर्यवेक्षक, इसमें वो कौन भर सकता है। देखो इसमें एक खास बात है, इसको वही, इसमें हर कोई कैंडिडेट नहीं भर सकता, इसमें बहुत सीमित संख्या रहने वाली, इसमें वही भर सकता है जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है और उसको कम से कम दस साल का एक्सपीरियंस हो, वही इस Form को भर सकता है। हर कोई कैंडिडेट इसको नहीं भर सकता है। और इसमें बात करें तो एक सौ पचहत्तर पद नॉन टीएसपी में, सत्ताईस पद जो है वो यहाँ पर टीएसपी में रहने वाला, टोटल दो सौ दो पद हैं। और इसमें भी आप देखिए यहाँ पर ग्रेजुएशन होना चाहिए यहाँ पर, और प्लस दस साल का आपका आंगनबाड़ी का एक्सपीरियंस होना चाहिए, प्लस R S C I T आपके लिए होना ही चाहिए, और बाकी अगर इससे ऊपर का कोई कंप्यूटर कोर्स है तो वो भी चल सकता है। इसमें एक जो बात लिखी हुई है कि जो कंप्यूटर की जो कोर्स की बात की गई है, कंप्यूटर में कोई भी अगर आपके पास नहीं है, लेकिन अगर आप एक साल के अंदर अंदर भी दे देते हैं तो भी उसे मान लिया जाएगा। इसके अलावा ये भी एक बड़ी वैकेंसी एलडीसी से पे लेवल इसका ज़्यादा है, अगर आप देखें तो पे मैट्रिक्स लेवल जीरो सेवन पे एलडीसी मैंने बताया वो लेवल फाइव की होती है, लेवल सेवन की वैकेंसी यहाँ पर, तो ज़रूर बड़ी एक वैकेंसी है आपके सामने। और अगर सिलेबस की बात करें तो सिलेबस देखो, इसका सिलेबस वैसे शॉर्ट सिलेबस रखा गया है, हिंदी पूछेंगे, अंग्रेजी पूछेंगे और मैथ्स और सामान्य तर्क शक्ति, मैथ्स और रीजनिंग इसमें पूछा जाएगा, जिसमें हिंदी के पचास प्रश्न आएंगे और इंग्लिश के पच्चीस और मैथ्स और रीजनिंग के पच्चीस, ठीक है। तो ये कोई ज़्यादा मुश्किल सिलेबस नहीं है। इसके अलावा जो पूछा जा रहा है जो द्वितीय खंड है वो स्पेशल जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है उनसे जुड़ा जोड़कर पूछा गया, जिसमें पोषण और स्वास्थ्य ज्ञान तथा योजनाएं, ये पैंसठ नंबर का होने वाला है, ठीक है। और यहाँ पर शिशु की प्रारंभिक देखभाल और शिक्षा, ये 35 नंबर का होने वाला। तो देखा जाए तो प्रथम खंड 100 अंक का है और जो दूसरा खंड है वो भी 100 अंक का, टोटल मिलाकर ये 200 नंबर का पेपर आपके लिए होने वाला है और कोई भी नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं रखी गई है। तो ये एग्जाम थोड़ा सा आप देखो, एक तो नॉन सीईटी है, ठीक है, लेकिन इसमें जो कंडीशन रखी गई भी 10 साल आंगनबाड़ी का जो कार्यकर्ता उसका अनुभव होना चाहिए। सिलेबस सामान्य है, आराम से कोई भी थोड़ी सी अगर सीरियस है इसमें तैयारी करे तो इसमें सिलेक्शन लिया जा सकता है। इसकी फ़िलहाल अगर बहुत अच्छी डिमांड आई तो ही टेस्ट सीरीज जारी करेंगे, तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं इसकी भी नीड है या नहीं है। फिलहाल इसकी टेस्ट सीरीज हम जारी नहीं कर रहे हैं, अगर ज़रूरत पड़ी आप सबके ऐसे डिमांड आई तो हम कोशिश करेंगे कि इस पर भी जारी कर लेंगे, ठीक है। बाकी और भी कोई आपको जानकारी लेनी हो तो आप इस नंबर पर मैसेज व्हाट्सअप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं और इस टेलीग्राम चैनल को आप ज़रूर ज्वाइन कर लें, Quality Education RS. यहाँ पर आगामी सारी भर्तियों के और इनसे जुड़े हुए जो भी आपको नॉलेज है वो सारे के सारे अपडेट्स यहाँ पर मिल जाएंगे। चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आगे आने वाले टाइम में आपको बहुत सारा कंटेंट इन भर्तियों से जुड़ा हुआ मिलने वाले हैं। मिलते हैं वापस नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.